तो hi guys, welcome to IFAS। स्वागत है आप सबका IFAS में। एक बहुत ही important news as well as एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट जानकारी मैं लेकर आपके साथ जुड़ा हूँ। जैसा कि आपको पता है आरपीएससी की नोटिफिकेशन आ चुकी है, एग्जाम डेट सेट है, बस तैयारी की बात है जी सर। और इसमें आपको जानना है एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है। तो इस वीडियो में हम बात करेंगे एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की। तो सबसे पहले जैसे आप मेरे पीछे देख सकते हो, ठीक है, होपफुली मुझे आप लग रहा है कि आपको दिखाई दे रहा होगा, good academic records with 55% of marks, यानी आपकी जो डिग्री हुई है उसमें एटलीस्ट 55% मार्क्स होने चाहिए। ये है पहला क्राइटेरिया। दूसरे क्राइटेरिया की बात करूं तो नेट, नेशनल एलिजिबिलिटी टेस्ट, या चाहे वो यूजीसी से हो सकता है, फिर चाहे वो सीएसआर से हो सकता है, वो आपने अच्छी तरीके से क्वालिफाई कर रखा होना चाहिए। या फिर जी सर सेट भी है तब भी ये बात मामला सेट रहेगा, यानी सेट एग्जाम क्वालिफाई किया है तब भी आप एलिजिबल हो जाओगे rpsc exam के लिए। चलिए अगली एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है। मान लीजिए आपको 2009 में पीएचडी डिग्री मिली है, है ना, और टू बी प्रिसाइज 11 जुलाई 2009 से पहले अगर आपको एमपीएल या फिर पीएचडी की उपाधि मिली है और आपने अगर नेट क्वालिफाई, नेट भी क्वालिफाई नहीं कर रखा है तब भी आप एलिजिबल हो जाओगे इस एग्जामिनेशन के लिए। ओके, और साथ ही साथ जी सर बहुत सारी चीज़ें हैं जो आपके ध्यान में होनी चाहिए अगर आप एक पीएचडी स्टूडेंट हैं, यानी आपके मिनिमम दो पेपर रिसर्च पेपर अच्छी तरीके से पब्लिश होने चाहिए और उसमें से वो जो है आपने क्या किए होंगे, आ, किसी सेमिनार या फिर कॉन्फ्रेंस में आपने उसको प्रेजेंट किया हो, ऐसे आपके पब्लिशन होने चाहिए। और बहुत सारी चीज़ें हैं आप जो देख सकते हो यहाँ पर, है ना। अभ्यर्थी को केवल नियमित पदवी पद्धति से पीएचडी डिग्री प्रदान की गई हो, यानी आपकी जो पीएचडी है वो रेगुलर होनी चाहिए। तो ये सारी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया हैं आपके आरपी एग्जाम, rpsc exam के लिए। तो ये सारी चीज़ें अगर आप एलिजिबल हो, यानी ये सारी कंडीशंस आपने अगर सेटिस्फाई कर लिए तब आप RPSC exam for assistant professor दे पाओगे, जो होने जाना है बहुत जल्द। ओके, तो I hope ये सारी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया आपको समझ में आ गई होंगी, है ना। फिर से मैं आपको एक बार समअप करवा देता हूँ कि क्या-क्या चीज़ें हैं। जैसे कि पहली बात 55% मार्क्स होने चाहिए, उसके साथ ही साथ नेट या फिर सेट, जो भी आपका स्टेट वाइज या फिर नेट नेशनल वाइज एग्जाम है उसको आप क्वालिफाई कर रखे होने चाहिए। और आपकी पीएचडी अगर है तो वो होनी चाहिए जी सर कहाँ से, 2009 से पहले हो गई है तो उसके लिए आपको नेट एग्जामिनेशन की आवश्यकता नहीं है। ओके, और वो जो आपकी पीएचडी है वो कैसी होनी चाहिए, रेगुलर पीएचडी होनी चाहिए। उसमें आपने कम से कम दो पेपर को पब्लिश किया हो और साथ ही साथ कॉन्फ्रेंस में उसको पब्लिश प्रेजेंट किया हो। ये सारी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया हैं। होपफुली ये आपको अच्छे से समझ में आ गई होंगी, ये न्यूज़ आप तक पहुंच चुकी होगी। तो जो जो लोग rpsc exam देने के लिए बेताब थे, तैयार थे, उनका वक्त आ गया है, फटाफट प्रिपरेशन शुरू करनी है। और IFAS आपके साथ है जी सर, IFAS आपकी मदद करेगा आरपीएससी प्रिपरेशन में भी। बस बने रहिए IFAS के साथ और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, घंटे को नहीं दबाया तो कर दीजिए, है ना। तो जो भी न्यूज़ आती रहेगी आप तक हम वो न्यूज़ ले आएंगे सबसे पहले। और thank you so much for watching and happy learning to all of you.